तुम लोगों की इतनी हिम्मत तुम लोग मुझ पर वार करोगे आओ ललन के गुंडो तुमको अभी ललन टॉप बनाती हूं मैं तेरी तो ये ले ये ले और ये भी ले इमली बनी मर्दानी हातों में उठाई लाठी और गुंडो की वाट लगा दी जी हां कलस के सीजल उडान में आज घाईल इमली गुंडो को सबक सिखा रही है उनको पीट-पीट कर नानिया दिला रही है असल में ललन और भानु ने उससे धोके से गाउंवालों के जमीन के पेपस छीन लिये और उस पर वार कर दिया जैसे तैसे इमली उनकी चंगल से भाग तो निकली लेकिन जखमी होने के कारण जादा दूर तक पहुँच नहीं पाई और ललन ने उसे बीच रास्ते में ही पकड़ लिया लेकिन इमली भी कम नहीं उसने हार नहीं मानी जरा देखें कैसे जखमी हालत में भी उसने डंडा उठा लिया और ललन के गुंडों से लड़ी और सबक भी सिखाया हाला कि इमली ने फोन करके चकूर को इस बात की खबर तो दे दी है लेकिन अब देखना होगा कि गायल इमली कब तक इन गुंडों से लड़ेगी और क्या चकूर अपनी बहन इमली को बचाने वहां सही समय पर पहुँच पाएगी आज तक ब्यूरो कि अधिने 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 वहां सही दिए